गोल्डन नियम नमबर तीन जाती का भ्यास कभी नहीं कभी अगर आपने ध्यान दिया हो तो बुद्ध की जाती क्या है बुद्ध की जाती के वारे में अगर आप सोचोगे तो आपको ढूंडे से भी बुद्ध की जाती नहीं मिलेगी अगर आप समराट असो की जाती ढूंडोगे नहीं मिलेगी कोई बताएगा तो यही बताएगा कि साक्के वंस के थे या मौरिय वंस के थे मतलब गोत बताएगा किस लाइनेज के थे कहां से परिवाद चल रहा था पर जाती नहीं बता सकता अगर आप कालपनिक पात्र जितने भी कालपनिक किताबों के अंदर जो कालपनिक पात्र दिये है अगर वो कालपनिक कहानी पढ़ोगे तो किसी भी कालपनिक कहानी में कालपनिक पात्र की कोई जाती जाती जो आज के समय अभ्यास में प्रैक्टिस में पूरे देश में चलती है उसकी बात अभी मैं कर रहा हूँ यहाँ पर तो किसी भी कालपनिक पात्र की कोई भी जाती आज के समय कि आपको नहीं मिलेगी अगर आप जाती का और ज़्यादा गेहन अध्यन करना चाहेंगे तो आप देखेंगे कि जितने भी कालपनिक देवी देपता हैं जितने भी पूजनी है जितने भी आधरनी है यह जिनकी महिमा मंडित होती है उसमें से किसी की भी जाती का जिक्र या जाती या उनकी जहां से कालपनिक कथाएं आई हैं उनमें जाती नहीं मिलेगी तो जाती का जिक्र उनका मिलता नहीं और जाती पूरे के पूरे भारत में आज के समय अभ्यास में है और यहां से बाहर जाते हैं तो भी लोग उसका अभ्यास करते हैं अगर वो करना चाहें क्योंकि जिनको फाइदा होता है वो अभ्यास करते हैं और जिनका फाइदा नहीं होता नुकसान नहीं होता वो कहते हैं जाती का अभ्यास कभी नहीं तो जाती का जो सब्द है या जाती क्या है या जात क्या है इसके वारे में ज़्यादा जानकारी लोग रखते नहीं जबकि इसका इस्तमाल और इसका अभ्यास खूब करते हैं ये एक बड़े ही कमाल की बात है कि अगर आप किसे पुछोगे कि आपकी जाती क्या है तो वो जट से बता देगा बिना सोचे समझे मेरी जाती ये है जैसे वो रटी हुई हो पर उसे ये पूछेंगे कि ये जाती कहां से आई कैसे आई क्या इसका मतलब है तो वो कुछ नहीं बता पाएगा और भारत के अंदर कुछ लोगों की जाती होती है और कुछ लोगों की जाती नहीं होती ऐसा भी नहीं है कि हर व्यक्ति की जाती होती है जो जाती हैं प्रैक्टिस में लाते हैं वो भारत में हर व्यक्ति की जाती नहीं है कुछ व्यक्तियों की जाती नहीं है और कुछ व्यक्तियों की जातियां है ये भी एक बड़ा सवाल है जिस पर कोई ध्यान नहीं देता कि कुछ लोगों की जाती क्यों नहीं और कुछ लोगों की जाती क्यों है क्योंकि सोचते नहीं और बिना सोचे समझे जाती को कमर पे चिपकाए, छाती से चिपकाए, माथे पे चिपकाए घूमते रहते हैं उसका गुणदान करते रहते हैं उसका अफगान करते रहते हैं जात का जो सब्द मिलता है या जाती का सब्द मिलता है वो मिलता है तीपीटक के अंदर बुद्ध के वचनों के द्वारा जब बुद्ध कहते हैं जाती दुखा जरा दुखा व्याधी दुखा मरनंग दुखा वहां जो जाती का संबंद लगाया जाता है और बताया जाता है और जो बुद्धिष्ट ग्यानी है वो बताते हैं जो नौर्मल ग्यानी है बुद्ध के या त्रिपिटक के वो कहते हैं कि बुद्ध ये कह रहे हैं कि किसी व्यक्ति का व्याधी यानि कि बीमारी दुख है, किसी व्यक्ति का जरा यानि बढ़ापा दुख है, किसी व्यक्ति का मरनंग यानि मरना दुख है और इसी के साथ ये कहते हैं कि किसी का पैदा होना यानि जाती माने पैदा होना अत्पन होना दुख है यह साधर्ल लाइन सब लोग बताते हैं यह साधर्ल लाइन है इध्यान लखना क्योंकि मैंने अभी तखH, का आपको सिर्फ साधर्ल लाइन बताई है पर बुद्ध ये नहीं बतारे यहाँ जाति से मतलब मनुस्य का जर्म लेना या मरन का मतलब मनुस्य का मरना या व्याधी का मतलब जो मनुस्य की जीमने में व्याधी आती है बीमारी आती है रुकावट आती है उसका या जो बढ़ापा आता है यानि जर अवस्था में पहुंसती है उसका सरीर से कोई लियन दर नहीं है बुद्ध जो यहां बात कर रहे हैं वो जो सरीर में राग और द्वेस और मोह मूरता की जो वेदनाएं पैदा होती हैं जो वेदनाओं की उत्पत्ति होती है जो वेदनाएं उत्पन हो रही हैं उनकी बात कर रहे हैं वो सरीर की बात नहीं कर रहे हैं वो कहते हैं कि सरीर के अंदर राग का पैदा होना राग मतलब किसी चीज को चाहिए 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 वो सैक्स है चाहिए वो पैसा है चाहिए वो जमीन है चाहिए वो इज्जत है चाहिए कुछ भी चीज है जो आपको चाहिए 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 खाना है भोजन है यानि जो पांच हमारी इद्धिया होती है जो हमारी जिव पतिस की जाती होना दुख है और वो कहते हैं कि इसकी बाधा जो होती है कि कभी आई कभी गई वो भी दुख है और वो कहते हैं कि इसका मरना भी दुख है और वो कहते हैं कि इसका जर होना यानि कि छे होना भी दुख है हर चीज में दुख आता है जब रा की और द्वेस की वेदनाएं आती हैं और जाती हैं वो जाते समय भी दुख देती हैं और आते समय भी दुख देती हैं उसके वारें बात कर रहे हैं क्योंकि पाली के अंदर चार सब्द चलते हैं पुराने समय बुद्ध की भासा में जब बच्चा पैदा होता है और पैदा करने वाली होती है तो उसको बोलते हैं जन्नी जन्नी बोलते हैं और पिता को बोलते हैं जनक यानि जो जीव दोनों नर और मादा होते हैं उनको जनक और जन्नी बोलते हैं और भी कई सब्द हैं मा वो जनित से बहुत सारे सब्द मिले है उससे जनम सब्द भी बना है जो हम बाद में कहते हैं जनम है तो वो जनित से बने हुए है यानि कि हमारा जब जनम होता है जनित होता है तो उसको जन्नी जनक ये सब मिलके करते हैं और जो चीज पैदा होती है उसको जन्तू बोलते है जन्तू, जन्तू यानि जो बच्चा है, चाहे वो जीव का है, क्योंकि जन्तू का मतलब साधाल भासा में जीव है, तो जन्तू बोलते हैं, जो रिजल्ट आया, जो पढ़नाम आया, यानि माता ने जो जनित किया है, जो पैदा किया है, जिसको जन्तू दिया है, वो जो बच जालै। और जो जनित और जनितवा और जननी और जनक ये दौनों सब्द जीवों के जनम से संबंदित है पर जात सब्द जो है और जाती सब्द है ये वेदनाओं के पैदा होने से है यानि कि जो संसेशन बॉड़ी के अंदर होते हैं भाव होते हैं उनके पैदा और उनके खतम होने से मतलब है तो हम बोलते हैं जातक कथा तो जातक कथा मतलब सरीर के अंदर वेदनाओं की रागद्वेस की जो हमारी वेदनाएं हैं उनकी कथाएं भालक बताया करते थे इसको जातक कथाएं तो जातक बोलते हैं, जात बोलते हैं जाती बोलते हैं तो जाती खेत भी होता है, यानि कि जहां वेदनाएं पैदा होती हैं उसको जाती खेत बोलते हैं, जाती से बहुत है, जातिद्ध होता है, जातिद्ध इंद्री होता है, जात और जाती के सेक्रों सब्ध हैं पाली के अंदर, पर वो वेदनाओं से संबंदित हैं, वो जनम से संबंदित नहीं है इसलिए कोई व्यक्ति अगर ये कहता है कि जाती का मतलब पाली के अंदर ये वाली जाती है ये वाली जाती नहीं है क्योंकि जात और जाती का जो अर्थ है वहाँ पर वो है उत्पन होना पैदा होना यानि कि वेदनाओं का सरीर के अंदर जो बारवार संस जो वेदनाय आते हैं, जो भाव आते हैं, उनका उत्पत्ती होना, उनका पैदा होना, उसको जात और जाती बुला गया है, दौनों का मतलब एक है, और उसकी कथाएं हैं, जिनको जातक कथा बोलते हैं, और इसमें कोई नर और नारी का नाम नहीं है, यानि कि ये मेल और फीम system बोलते हैं जाद system बोलते हैं इससे नहीं है कम्मंत एक सब्द है कम्मंत अगर हम किसी से पूछते हैं तुम्हारा काम क्या है तो आज हम साधन पूछते हैं कि तुम्हारा काम क्या है पर कारोबार क्या है काम क्या है पेसा क्या है इसको पाली में बोलते हैं कम्मंत यानि अंत मैं कुम्बकार हूँ, मैं चम्बकार हूँ, मैं यहां घोड़ावान हूँ, रथवान हूँ, या मैं राजा हूँ, या मैं सिपाई हूँ, या मैं दर्बान हूँ, वो कम्मंत के जवाब में अपने पेशे को बताता है, कि मैं इस पेशे का हूँ, तो वो जो पेशा बताता है वो जाती नहीं है क्योंकि जाती है भावना जो अंदर आ रही है और जो पेशा बता रहा है कारोवार बता रहा है जो बिजनिस बता रहा है वो कंबंत में आता है तो आप अगर ध्यान दोगे और अच्छी तरह से जानोगे तो आप ये पाओगे कि भारत में कुछ लोगों का पेशा है और कुछ लोगों का पेशा ही नहीं है यानि उनका काम ही नहीं है इसलिए जो व्यक्ति जो काम करता है बाद में उसको कम्मंत कहने की बजाए कि इसका कम्मंत ये है या उसका कम्मंत ये है उसकी उत्पती क्या है वो क्या उत्पन करता है तो जाती जो सब्द उत्पन के लिए आता था वो जाती उसकी कम्मंत के लिए इस्तमाल होने लगा सब्द बदल गया और हम ये पूछने लगे कि आपकी उत्पनता क्या है आप क्य उत्पन करते हो, तो जात और जाती, जो राग द्वेस उत्पन होते थे, हम राग द्वेस के उत्पन के वारे बात करते थे, वो राग द्वेस के साथ ना होके, कम्मंत के साथ आगे, काम के साथ आगे, यानि हम काम की उत्पत्ती क्या है, काम क्या है, उसके वारे पूश लग और जाती जो उत्पनता का सब्था या जात था वो काम के साथ में जुड़ गया क्योंकि लोग बुद्ध की जो धम की जितनी भी जानकाई थी उसको भूल गए तो ये भूल गए कि जाती का मतलब हम जो रागदुय से उससे उत्पन भावनाओं के बारे में वेदों के बारे में पूछते थे वो खतम होके काम के बारे में आ गया इसलिए भारत के अंदर जो लोग जो काम करते थे उनको उसी काम के नाम से जाने लगे और कम्मंत की वजाए जाती बोले लगे जैसे कोई अगर किसान है तो उसको बोलते थे जाती कसक जाती कसक मतलब किसानी का काम खेती काम उत्पन करता है या जैसे सिकारी है कोई सिकार करता है तो उसको सिकारी बोलने लगे या कोई केवट है तो केवट बोलने लगे यानि जाती केवट कोई आदमी अगर धीर बढ़ाई का काम करता है तो उसको जाती उसकी बढ़ाई हो गई कोई आदमी चमका काम करता है तो उसकी जाती चमकार हो गई काम के आधार पर हम जातियां बोलने लगे और जातियां महां से आने लगी जब तक काम के आधार पर हम किसी को बोलते थे कोई दिक्कत नहीं थी आज भी हम काम के आधार पर बोलते हैं बहुत साई लोगों को बोलते हैं किते ही हलवाई है पहले हलवाई नहीं हुआ करते थे क्योंकि दुकान वगरा होती नहीं थी पर आज की डेट में हलवाई भी होता है पहले नाई नहीं हुआ करते थे क्योंकि साई लोग अपने बाल करते पर केस कपक होते थे अभी नाई भ पर आज हम इनको जाती के नाम से नहीं हुनाते गर्वल कहा हुई है और गर्वल को हमने कैसे एक्सेप्ट कर लिए अगर वो समझ में आ जाएगा तो जाती का अभ्यास खतम हो जाएगा जो व्यक्ति पावर्फुल होते हैं जो व्यक्ति ताकतवर होते हैं जो व्यक्ति जुंड में रहते हैं उनको सब लोग इज़त से बोलते हैं उनको कोई नीचा नहीं बोलता क्योंकि वो खा जाएंगे वो आपको मार देंगे आप उनके सामने कर जाओगे तो आपको तमीज से बात करनी पड़ेगी चाहे बेसक उन्होंने आपका कितना भी नुकसान किया है आप उनको अबे तबे नहीं बोल सकते पर जो व्यक्ति अकेला है और उसके सामने और जब तक हम संग में रहे तब तक ये जातियां उत्पन नहीं हो पाई जो आज के समय गालिया है ये नाम नहीं उत्पन हो पाए जो आज के समय गालिया है किसी की हिम्मत नहीं हुई कि हमारे काम को और हमारे पेसे को नीच और उन्चा कह सके ना उन्चा या नीचा किसी म मांग के खाते थे, उनका कमंती वो था मांग के खाने का, वो व्यक्ति संग बना गए, और मांग के खाने वालों ने कमा के खाने वालों पे रूल करना शुरू कर दिया, और रूल करने के उन्होंने जो गुण अपनाए, वो तोलने के गुण अपनाए, कि इनको तोड़ा जा है जब वो टटी करता है कि टटी खराब čीज है या अच्छी चीज है अगर आप उसके सामने आच्छी अर्ए गंदी चीज और मुह बनाके बारा बार नहीं कोगे तब तक उसको ये एसास नहीं होता कि जो मेरे घरवाले हैं जो मुझे बारबर बता रहे हैं कि ये अच्छी चीज है या खराब चीज है वो लेटीन में हाट डाल देगा हाट सान लेगा उसको कोई मतलब नहीं है उसके लिए लेटीन एक मट्रियल है पर उसके मावाब को ये पता है कि ये लेटीन बदवु देती है बदवुदार है इसमें बदवु आती है ये अच्छी चीज नहीं है इसलिए वो उसको बारबर कहते हैं ये गंदी चीज है उसके मन में ये डालते हैं कि ये गंदी चीज है यह गंदी चीज है और थोड़े समय बाद वो बच्चा यसी दो साल का होता है वो समझ जाता है कि यह लेटिन गंदी चीज है तो वो भी उससे दूर भागता है और जीवन भर के लिए वो लेटिन को अच्छी अच्छी खराब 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 बोलता रहता है बदूदार बोलके चेहरा खराब करता रहता है ना केबल अपनी लेटिन से बाकि दूसरों की जो लेटिन है उनको भी देखके उसका मुँँ खराब होना शुरू हो जाता है तो ये उसके मन में जो बाट डाली गई है लेटीन खराब और अच्छी नहीं होती लेटीन लेटीन होती है पर उसका बदूदार और उसका सिस्टम देखके जो मन में ड्राला गया है उसको खराब और जो कोई खुशववदार चीज़ है उसको अच्छा जबकि बच्चे को नहीं पता है कि ये खुशवदार चीज़ है पर उसको कहते है ये अच्छा है ये अच्छा है तब उसको पता चलता है कि अच्छा क्या है ये खराब क्या है ठीक वैसे ही जब हमको तोड़ा गया तो हमारे काम के आधार को खराब और अच्छा बता के तोड़ा गया हम सारे काम करते थे पर वर्ग भेद में जब बार-बार मन में ये डाला गया कि ये काम खराब है ये काम अच्छा है ये काम खराब है ये काम अच्छा है वो बात हमारे मन में डाल दी गई डाल दी गई आज के समय जो सफाई का काम करता है उसको हम पूरा ही गंदा माल लेते हैं क्योंकि हमारे मन में डाला हुआ है जो चमले का काम करता है उसको पूरा ही गंदा माल लेते हैं कि ये गंदा काम है ये व्यक्ति भी गंदा है जो व्यक्ति खेती किसानी का काम करता है जंगल में उसक काम है जो व्यक्ति साफ सवाई का काम फैक्टि में करता है उसको गंदा माल लेते हैं और जो व्यक्ति कपड़े का काम करता है पढ़ाने का काम करता है सौने का काम करता है उसको अच्छा माल लेते हैं और जो व्यक्ति कुछ नहीं कर रहा है खाली किसी जगे जाके बैठा हु उसको दिमाग में डाल दिया कि यह सबसे अच्छा है, नहां दो के बैठा हुआ है। तो वहां से छोटा बड़ा डबलब किया गया, और छोटे बड़े का सिस्टम डालके लोगों को आपस में छोटा बड़ा करके अलग किया गया। चोटा बड़े के साथ नहीं जाता पर ये सिस्टम कितना चोटा है कितना बड़ा है कोई नहीं बता सकता क्योंकि यह सिर्फ सिस्टम बनाया गया ताकि हमारा जगड़ा अपस में लगे और हम अपने resources को उसको दे आए तो हर एक व्यक्ति सबसे उंचे वाले को खुस करने के लिए देता रहता है और हर एक व्यक्ति खुस है कि मेरे नीचे कुछ है मेरे नीचे कुछ है पर ये नहीं समझता कि उसके उपर भी कुछ है उसके उपर भी कुछ है और ना किसी के नीचे कोई था और ना किसी के ऊपर कोई था तो वहाँ से ये सिस्टम डवलप हुआ और ये सिस्टम ज़्यादा पुराना नहीं है क्योंकि पुराने समय में अगर आप ध्यान दोगे तो जितने भी पेशे हैं, रोजगार हैं, यानि कम्मंत हैं वो कम्मंत उसे समय भी वैसे थे जैसे आज है जैसे आज हम कहते हैं, डॉक्टर एक पेशा है, वैद एक पेशा है तो डॉक्टर और वैद जो पेशा है, उसमें हम नर नारी नहीं लगाते अगर कोई महिला है डॉक्टर है तो उसको भी कहते है महिला डॉक्टर है और कोई अगर नर डॉक्टर है तो नर पेशा ना मेल है ना फीमिल है पेशा जो है जो बिजनिस है जो वर्क है जो कम्मंत है वो न्यूट्रल है यानि कि वो दोनों के लिए सेम है कोई अफसर होता है ओफिस के अंदर तो चाहे वो महिला है, चाहे वो नर है, चाहे वो नारी है, दोनों ही केस में वो अफसर होती है, या अफसर होता है, तो हम यह नहीं कहते कि यह अफसर फीमेल हो गई, यह अफसर मेल हो गया, अफसर अफसर है, अगर कोई डिप्टी कमिशनर है, तो नर हो या पानी को लाके भरने का काम करता था तो वो नर हो या नारी हो वो काम सक्का ही था कोई अगर चमकार है तो चमकार नर करे या नारी करे काम चमकार था यानि पेशा जो था वो ना नर था ना नारी था वो नूटल था व्यक्ति कोई भी करे चाहे नर करे या नारी करे इसका मतलब यह हुआ कि जो आज के समय जो बात के समय यह बनाया गया कि पेशा नारी का अलग है नर का अलग है जैसे कहते हैं कुमार और कुमारी यह आज की भासा है उस समय जो बतन बनाता था उसको कुम्बकार बोला करते थे बस वो कुम कार के अलावा कुछ नहीं होता था तो पेसा जो होता है यानि कम कार जो होता है वो जात नहीं होती वो सिर्फ कम कार उसका बिजिस उसका वेबसाय होता है पर ये धीरे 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 सिस्टम जो आज के समय लाद दिया गया उस समय काम के आधार पे उसको सीड़ी बना के हमारे सामें लाया गया और हमें आपस में ये एसास कराया गया कि ये चोटा और ये बड़ा ये चोटा बड़ा और फिर हमारे ही उस पेसे के तहत में लोगों को बंद कर दिया गया और कहा कि आपने सादियां भी इसी में करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, ज्यादा फायदा होगा, ऐसा करके समझाया गया, तुम्हारे पेसे का है, वो तुम्हारे पेसे की है, सादी करेंगे, पेसा बढ़ेगा, तब तक तो ये फायदेबन था, पैकर जब ये गोल पंदी हो गई और सब लोग इसी के अंदर हो गए तो ये छोटा घेरा बन गया और हमारा जो बड़ा संगे वो तूटता चला गया और हमको पता नहीं चली कि हमने कब अपने आप अपने सिस्टम को तोड़ दिया और कब हम छोटे छोटे दायरों में बंद गए छोटे छोट में भड़ती है उसकी काम अब उसकी जो जात है वो सैनिक होनी चाहिए जो व्यक्ति MP MLA बन गए उनकी जात राजा की होनी चाहिए उनकी जाती राजा की होनी चाहिए और जो व्यक्ति डॉक्टर इंजिनियर बन गए उनकी जातिया डॉक्टर इंजिनियर होनी चाहिए उस पेसे उस कम्मंद के हिसाब से पर सिस्टम हाथ से निकल गया जो काम से जातिया आरम हुई थी काम की पहचान से जातिया आरम हुई थी वो जड़ हो गई वो जड़ कर दी गई व्यक्ति कुछ भी काम करे कुछ भी पड़े कुछ भी लिखे कितना ही बड़ा बने विदेश जा और उसकी acceptance क्यों कराई गई क्यों उसको जविस्ति मानता दिलाई गई क्योंकि अगर उसकी मानता मजबूत नहीं की गई तो जाती का लाब उपर वाले को नहीं मिलेगा और सबसे मैजदार बात ये है कि सबसे ज़्यादा लाब वो ले रहा है जिसकी जाती नहीं जिसकी कोई काश्ट नहीं यानि जो मंगते थे पहले लोग, जो भिकारी थे, जो याचक थे, जो कुछ काम नहीं करते थे, जिनका कोई पेशा नहीं था, उनकी कोई जाती नहीं बन पाई क्योंकि जातियां पेसे के अधार पे बनी पर जब कोई कामी ना करे मंगते का करे तो वो भीकायरी की जाती उनकी जो थी उन्होंने वो सुविकार नहीं करी और उन्होंने बड़े अच्छे सड़िनत से अपने आपको जाती विहिन रखा और सारी जातियों के उपर अपने आपको एस्टाबिस करके और सारी जातियों के बेनिफिट को लेते रहे और यहां तक अपने आपको गोचित करते रहे हम सबसे बड़े हैं क्योंकि अगर वो जाती में आते तो सबसे नीचे आते क्योंकि मंगते थे तो मंगने का काम सबसे नीच काम है मांगने का इसलिए अगर जाती के पेसे में उनका सिस्टम बनता हमारे साथ तो वो सबसे नीचे बनता पर उन्होंने जानते थे कि हम सबसे नीचे क्यों रहें इसनिए उन्होंने जातियां बनाई नहीं और अपने आपको उपर प्लेस किया और जाति का जो सीडिदार फायदा है, स्टेप बाई स्टेप का जो फायदा है वो सबसे उपर वही लोग ले रहे हैं पर कोई इस बात को ध्यान ने देता कि भाई इनकी जाति क्यों नहीं है और इनका पेशा पहले क्या था और ये क्या काम करते थे क्योंकि जिनकी जातियां है वो पेशे से आई है और जो पेशा करते थे, जो रुजगार करते थे, जो वेबसाय करते थे वो लोग यहीं के हैं, वो लोग मंगते नहीं हैं और वो यहां के मूल निवासी है ये बाते होती है, इसलिए लोगों ने बाद में धरम भी बदले कुछ मुस्लिम होगे, कुछ इसाई होगे, कुछ सिक्क होगे, कुछ अलगतरेगी उसमें चलेगे क्योंकि ये आपके भारतिय होने की, ये आपके महा भारतिय होने की, ये आपके बुद्ध से पहले यहां का जन्द आता होने की पहचान है ये नहीं जा जा सकती, इसको नहीं जाना चाहिए क्योंकि ये आपका रुजगार है, ये आपकी गारंटी है और जो लोग यहां के थे नहीं और जिनकी कोई रुजगार नहीं था उनकी कोई जाती नहीं है उनको जाना पड़ेगा क्योंकि वो उनोंने यहां कोई काम नहीं किया वो सिर्फ मंगते थे और वो आज भी गर से कहते हैं कि हम तो मंगते हैं उनकी सारी कहानिया कहती हैं कि हम तो मंगते हैं इसलिए जातियों का ब्यास खराब है जाती की जानकारी खराब नहीं है आप जाती की जानकारी रखो तो जाती की जानकारी रखने के लिए आपको थोड़ा गहन चिंतन करना पड़ेगा सोचना पड़ेगा कुछ नहीं, इसका कोई पैसा नहीं लगता आप ये सोचिए कि जो जाती आपके माते पे चिक्की हुई है जिसको आप जट बता देते हो आख बंद करके वो बेसिकली आई कहां से है तो आप पाओगे कि ये जो जाती है आपके रिस्तदार ने आपके माता ने आपके पिता ने आपके भाई ने आपके बहन ने आस पास के लोगों ने इसको इंट्रडूस कराया है उ और वो जाती कहां से आई है, ये किसी नहीं बताया, क्योंकि उनको भी नहीं पता, कि ये जाती का सिस्टम कैसे डभलब हुआ, इसके क्या है, क्या परणाम है, क्या दुस्परणाम है, चलेशने को ने रह बाता है, तो जो जाती का लाब उठाते हैं वो सबसे पहले जाती पूशते हैं ये ठीक ऐसे है जैसे किसी को आपने रुपिया उधार दे रखा है और कोई व्यक्ती जिसको उधार दे रखा है वो आपको मिला तो सबसे पहले आप उससे को कहा भई पैसे दे तो उधार ले रखा है तो जितना पैसा होगा दे देगा वैसे ही जो जाती लेके घूमते हैं वो दूसे लोगो का उधार लेके घूमते हैं जैसे ही कोई सामने वाला मिलता है और वो जाती पूछता है तो बड़ी जाती वाला अपना उधार ले लेता है उससे कैसे उधाल लेता है मौरली अप हो जाता है वो और जिसकी जाती छोटी सिस्टम में डबलप की हुई है वो मौरली डाउन हो जाता है आदा दूर उसकी आवाज ने निकलती ये सिस्टम में कौन डालता है ये सिस्टम में और माइंड में डालते हैं हमारे अड़ोसी पड़ोसी और खुद वो लोग जो जाती का फाइदा उठाते हैं वो कहते हैं अरे तु तो उस जाती का है बड़ा बेकार सा मूँ बना के जैसे बच्चे को कहते हैं अरे तो पॉट्टी है तो टट्टी है ऐसा मूँ बना के तो उसको लगता है कि यह खराब चीज है यह खराब चीज है पर उसको सुख देने के लिए कहते है अरे तुसस ते खराब कोई और भी है उसके नीशे का इस्टेफ दिखा देते हैं तो वह सोचना बंद करते था है वो कहता अच्छा ही तो सिस्टम ही ऐसा है मेरे नीशे भी ह मैं किसी के नीचे भी हूँ वो सेटिफाई हो जाता है पर वो कभी यह नहीं सूचता कि систем में सबसे उपर कौन है और किसने इसको डबल अब किया है तो कभी भी कोई भी अपने व्यक्ति अपने जो चैन होती है जो माता पिता दादा दादी परदादा परदादी या जो भी लोग है वो कभी जिरह नहीं करता और कभी कोई सोचे भी जिरह भी करे तो उनको पता नहीं होता और किसी को पता होता है थोड़ा बहुत तो वो थाकार के कहता है कि भाईया ये तो चलती है ये तो रुकती नहीं जब उसकी जाती का नाम लिया जाता है तो उसके चेरे पर मुस्कराट आती है या उसका चेरा खराब हो जाता है या जब कोई सेम जाती वाला दो बंदे मिलते हैं तो क्या उनको अच्छा लगता है और जब कोई अपोजिट जाती वाले दो लोग मिलते हैं तो क्या उनको खर किये गए पर वो प्रयाज जितने किये गए उससे और मजबुत होता है सिस्टम क्यों मजबुत होता है इस सिस्टम की खास बात यह है कि आप इसको जितना हटाने की और जितना तोड़ने की कोशिस करोगे उतना यह मजबुत होता है क्योंकि आप इसको याद करते हो उसकी प् लेना है आपको बार बार जब बाहर निकलोगे तो जो सिस्टम में प्रैक्टिस में जाती के में जिसको ने अपनी बड़ी जाती का सिस्टम का रखा है या बिना जाती का ओपर बैठा हुआ है वो तो बार बार पूछेगा क्योंकि उसको फायदा होना है उसे पता है कि इतने काश तो मानबता है हम तो सब को बरावर मानते हैं कि उसे पता है कि जात बताएगा छोटी है तो फिर मेरा मनोबल गर जाएगा तो मनोबल बचाने के लिए दायवाइब होता है कुछ लोग जूट बोल जाते हैं हम तो बड़ी जात के हैं हम तो फलाना है ध्राना है जिसका ल इसी तरफ जाओगे तो समदो लोगों की कोई कासस्टम नहीं है कोई जाती वाती नहीं है कोई नाम नहीं मिलता तिरपीटक में 6743 में से एक भी जाती का नाम नहीं मिलता और अभी जो कालपनिक कहानियां हैं उन कालपनिक कहानियों में भी दो, चार, दस, पांच जातीयों के नाम मिलते हैं जो कालपनिक कहानियां उसमें कोई धोबी का पात्र है कोई केवट है, कोई बेरी का है अधिकतर नाम कौमन इसलिए हैं क्योंकि काम ही थोड़े से हैं पर उनके नाम बदले गए हैं पूरे भारत में अगर आप सारी जातियों का एक चार्ट बना लोगे और चार्ट बना के ये देखोगे कि इसके अंदर बरतन बनाने का काम किस-किस नाम से होता था तो आप अलग 1733 जाती आएं इसमें कपड़ा बनाने वाली जो हैं वो कितने नामों से हैं तो आपको बहुत नामों से उसमें कपड़ा बनाने वाले लोग मिलेंगे आप देखोगे किसमें कपड़ा सिलने वाले कितने लोग हैं उनके नाम मिलेंगे आप देखोगे अलग-लग स्टेट मे कम्मंत कम हैं रोजगार कम हैं पर जातियां 6,743 हैं उनमें भीड़े चलाने वाले जो लोग हैं वो अलग-लग नामों से हैं जानवर चलाने वाले उनमें जो किसान हैं वो अलग-लग नामों से हैं उनमें जो बहलिया हैं जो च्रिया पकड़ते थे या सिकार करते हैं वो रुजगार जादा नहीं है इसलिए ये सारे के सारे भाई हैं पर इनके नाम अलग-अलग हैं इतने भाई मिलते नहीं और ये सारे के सारे एक परिवार के लोग हैं वो परिवार के जो लोग हैं उन्हें पता ही नहीं है कि हमारे सिस्टम में हम सब एक ही काम करने वाले लोग हमारी परिवार का आए कि आदमी अलगलग काम करता था तो हमारी परिवार तूट गे तो जब हम जाते हैं पराने सिस्टम में बुद्ध के सिस्टम में तो वहाँ जातियां नहीं मिलती और वहाँ इतने रुजगार और पेशे भी नहीं है इतने कम्बंत भी नहीं है और उससे पहले अगर हम जाते हैं बुद्ध से पहले तो पता चलता है कि हम सारे समण हैं और सारे समण हैं वहां से हम जीत जाते हैं एक यह समण सब्द ऐसा है जो जाती को जड़ से खतम कर सकता है और कर देता है क्योंकि जब कोई आप से अपिक क्या ओ भाईए तो आप क्या जवाब दोगे अब आप अपना पेशा नहीं बताने वाले क्योंकि पेशा बताओगे तो वह जात पह ले जाईगा आपको वो पूछेगा जी पहले क्या थे जात बताओ क्या है क्या नहीं है उसका तो कोई अतर पता है नहीं आप उसे कोगे हम समण है अब वो पूछेगा समण क्या है तो आप कोगे भैया तू बता तू क्या है वो कहेगा हम वमल है या कहेगा कोई नाम लेगा जाती का तो अगर वो वमल नहीं है तो आप कहेदोगे भै तू भी स पूरा महाबरत होता है और हम सारे समल रहे हैं और हमारा संग है यहां यह जवाब इतना परफेक्ट जवाब है कि वमर बिल्कुल चुप हो जाता है तो वमर कहेगा अरे समर तो हो पर कोई जाती तो होगी तो आप पूछ सकते हो अरे वमर तो है पर कोई जाती तो होगी तो कहेगा हमें तो कोई जाती नहीं होती तो कहना बैच चंदू सिंग अगर तेरी जाती नहीं होती तो हमारी का से आ तू तो बाद में आया है, वहाँ फिर वो तरक नहीं कर सकता, क्योंकि आप यह कहोगे, तेरी जाती कौन सी है, तू बता, जाती का मतलब पेशारोजगार कौन सा है, बता, क्या बताएगा, मंगता है, भिकारी है, मांगता है, यह बताएगा, इसके लावा कुछ और उसकी पह बतातों को देखते हुए, और पूरा जाती का सिस्टम बताते हुए, जाती की बारीक बताते हुए, लास्ट में यह कहा, यह तो माइंड से चलती है, यह तो मन की उपज है, पर यहाँ जगडा दो लोगों का है, एक सर्मन लोगों का है, और एक ब्रहमन लोगों का है, तो 70 साल का इंतजार नहीं करना पड़ता बात जल्दी समझ में आ जाती और जब बात जल्दी समझ में आ जाती तो काम जल्दी बन जाता इसलिए समझ संग ने पुरानी परंपरा देखते हुए कि हमारे अंदर कोई भेदभाव नहीं था हम एकी साथ के लोग है वहाँ जाती अभ्यास को पूरी तरह से बैन किया वज्जित किया वज्जित किया निसेद किया क्योंकि जाती अभ्यास आज के समय जहर है आज इसका जो इस्तमाल है वो पेसे के रूप में नहीं है आज इसका इस्तमाल कंबंत और काम के रूप में नहीं है वेफसाय के रूप में नहीं है वेफसाय के रूप में जो पहला सिस्टम था अगर वो सिस्टम अभी भी चलता होता तो जितने सरकारी करमचारी हैं वो सरकारी करमच कुछी के साफ से बनता पर उसके बराने से हमें लाब है अगर हम पराने सिस्टम पे अपना पेसा बताते हैं और फिर वही काम बताते हैं कि मैं कंप्यूटर ऑपरेटर हूं मैं मोटिवेशनल स्पीकर हूं मैं टेक्निशन हूं तो यह चीजे बहुत कमाल की हैं और यह कर दिया और उसका लाब को यौर ले रहा है और हम आया अपस में लडा रहा है उससे हमारी अबनती हुई उससे हमारा संग तूट गया उससे हम गरीब होते चले गए इसलिए जाती का सबसे ज़्यादा नुकसान इस बात का है कि आप कितनी भी महनत कर लो आप कितने भी डॉक्टर मेंटकर को आपने दुनिया का सबसे बड़ा आधोनी ग्याता मान लिया तो विस्व गुरू हो जाएंगे उस समय के हिसाब से पेसे के हिसाब से और विस्व गुरू हो जाएंगे तो बागी लोग तो विस्व चेले हो जाएंगे वो क्यों विस्व चेले होना चाह दिया और बाइस की बाइस प्रते ग्यायत दी क्योंकि बावा साब अमबेट कर जानते थे कि टेक्टर इतना खराब हो चुका है कि अगर इसकी मरमत करेंगे तो पूरी जिन्द की मरमत में चली जाएगी और ये काम का भी नहीं है और अब से कोई लाब भी नहीं होने वाला इ इसमें जंग लग गई है इसमें एनरजी लगाना मूर्खता है इसलिए उन्होंने सीधे सीधे उस टेक्टर को मना कर दिया ये टेक्टर खराब है बात खतम करो इसको छोड़ दो और उन्होंने अपना फर्स क्लास फराटेदार जो पूरी मसीनती हार्वेस्टिंग की वो निकाली और का चल जाओ इस पर आप खेती बढ़िया होगी तो हम हार्वेस्टिंग की जो लेटेस्ट मसीन थी जो बावा साब ने हमने दिया हम उस पर चल गए और रर्जन करने लगे पर पुराना टेक्टर को वो पीछे चुड़वाने को त्यार नहीं है क्योंकि पुरा अब्यास नहीं करोगे तो फाइदा हमें होगा तो यह तै करना है कि हमें फाइदा लेना है या नहीं लेना है तो कुछ जो लोग हैं जिनको यह लगता है कि यह जाती का वी एक मुद्दा है जिनको यह लगता है कि जाती तोड़ो जाती छोड़ो जाड़ी फोड़ो जाती का ऐसा कर दो जाती का वैसा कर दो और ये बड़ा उचा काम है और इसको करो और इसको करना चाहिए और वो इसके लिए कई कई चीजें बताते हैं पर उससे फाइदा नहीं है उससे नुक्सान है क्योंकि आप जितना उसका जिकर करोगे जितना तोड़ोगे जितना फोड़ोगे वो एक ऐसा फिनोमिना है कि वो बीज का बीज जितना तोड़ोगे उतने बीज बन जाते हैं और उतना वो पैदा हो जाते हैं पर उन लोगों ने पीछा नहीं छोड़ा उन लोगों ने हमारे लोगों को जाती पे गरब करना सिखा दिया जा जाती के मेले लगवाने शुरू कर दिये, जाती के उत्सव हो गए, जाती के नेता पैदा कर दिये, जाती के दलाल पैदा कर दिये, उनको बिचारों को ये पता है नहीं कि जाती क्या सिस्टम है, क्या नहीं है, क्या नहीं है, बस उनको लगता है कि हजार दो हजार की भीड हो मिल जाता है पीने के लिए गले में डालने के लिए 100 ग्रम उनका अपना पेटॉल मिल जाता है वह उसी में खुसें उसी में ठाट आगया कहां सपना भी नहीं देखाता कि कई ऐसा होगा पर उनको पता नहीं है कि उन्होंने अपने समाज को कहा फैक दिया जो चीज बावा की या काम की नहीं था बिना डरे खल के इस पर जिक्र करेंगे तो इसका अभशा स्टतो नहीं कि अब काम की नहीं है यह उस समय उनके काम क्यों हो सकती थी अबुलकुल बेकार है अब जो सिश्टम हमारा है जो वो सिस्टम बावा साब ने दिया है, वो सबसे बैस्ट है, और वो सिस्टम ये है, कि हमारा समल संकती, यानि जिसको सिर्मल संकती का था, वो सिर्मल संकती और जो समल संकती है, समल संकती है, उसको हमें डवलप करना है, और उस पुरानी संकती में कहीं ये बीमारी थी नहीं, क चोड़ना भाई, यह मैं आपको फिर बता देता हूं, बहुत साही लोग सोचते हैं कि जाती का भ्यास अगर नहीं करना है, तो सार्टिफिकेट जो दिया है, उस पे हमें कोई चीज लेनी भी नहीं है, ऐसा नहीं है, उसका करना बताता हूं क्या है, बावा साव अमिट करने अपनी तरफ से जाती खतम कर दी थी, और उन्होंने सेपरेट इलेक्टरोल मांगा था, सेपरेट इलेक्टरोल मिल गया हमको, सेपरेट इलेक्टरोल में जाती नहीं पुछी जाती थी, सेपरेट इलेक्टरोल में कास्ट का कोई परचा नहीं लगता था, सेपरेट सारे समण हो गए थे सब के सब पर वो लोग भी तेग हैं उनको भी पता है कि बावसा ममबिट करने कहां तीर मारा है और निसाना कहां है सेपरेट एलेक्टॉल से हम अपने लोगों को चुनते उसमें हमारा कास्ट फेक्टर नहीं आता उसमें क्या आता कि जो शिर्ल कास्ट के लिए वैल्फिर का अच्छा काम करेगा उसको लोग चुनेंगे उसमें वर्मन लोगों की भागीदारी नहीं होगी तो जो अच्छा काम करेगा आएगा तो उसमें कोई यह नहीं कह सकता था कि मेरा काश्ट ऐसा है मेरा काश्ट वैसा है मेरा काश्ट वैसा है अगर लड़ते तो काश्ट के बीच में विधिन लड़ते पर जो सबसे बेस्ट काम करता लोग उसकी तरफ चले जाते पर क्या हुआ जब सेप्रेट इलेक्टरॉल को बावा साब को धमका के की जो अपॉश्टिटी है यह हमको मिली और यह तीन जगह से हमको मिली एक एजूकेशन में एक गवर्मेंट जॉब में और एक यह MPML बनने के लिए लेजिस्टिटी में तो यहां यह जब हमको मिली तो इसके लिए हमें सार्टिफिकेट बनवाना पड़ता था क्योंकि आप अगर लेजिस्टिटी में जाओगे या आप असेंबली में जाओगे तो आपको एक सार्टिफिकेट देना पड़ता है कि मैं सुल कास्ट के इस नहीं मिलेगी आप अवेल नहीं कर सकते और इसके लिए आपको कास्ट सिस्टम बनवाने लिए कास्ट बतानी पड़ेगी और कास्ट आपने बनाई नहीं कास्ट आप छोड़ना चायते हैं कास्ट का उप्योग नहीं करना चायते कास्ट का अभ्यास नहीं जाती का अभ्या उठाईए उसको बंद करके भूल जाएए क्योंकि ये हमारी मजबूरी है ये उन लोगों ने कास्ट को जिंदा रखने के लिए ये लॉली पॉल हमको दे रखा है हाला कि अब नोक्रिया नहीं है अब कहीं कोई फाइदा नहीं है पर फिर भी जितना मिलता है इस पर जगड़ लेλο पर इसका जिक्र मत करो और एक हो जाओ तो एक होने का काम बहुती से चल रहा है और जब सारे एक हो जाएंगे फिर आप जिसको चाहो आरक्षन देना जिसको चाहो आरक्षन मत देना क्योंकि जिसकी जितनी संख्या भारी सम्विधान देता है उसको उतनी हिस्चेदारी और वो हिस्चेदारी ऐसी होती है कि आप जो कानून बनाना चाहें वो बना सकते हैं आप चाहें तो EBS कोटा खतम कर सकते हैं आप चाहें तो वम्लो कोटा दे सकते हैं आप चाहें तो वंबलों का कोटा चीन सकते हैं आप चाहें तो ये कह सकते हैं कि वंबलों ने बहुत राज किया है इनकी परसंटेश तो 80% जॉब में है अब इनने 100 सालतने नौकरी की आउसकता नहीं है ये नियम भी पास कर सकते हैं क्योंकि जिसकी जितनी संक्याभारी है वो जो चाहे वो नियम भारत में पास कर सकता है पर करेगा वही जो संग में रहेगा जिसके पीछे संग खड़ा होगा जो इकटे होगे अदर वाय तो यह सारी बातें सपना ही होती है इसलिए यहां हम जब कहते हैं कि जाति अभ्यास कभी नहीं तो उसका सबसे मूल कारण है कि जातियों का अगर अभ्यास करोगे आप तो फिर उनी के चंगल में फजाओगे और जाती का भ्यास अगर आप नहीं करोगे तो आप किसी भी हलत में उनके चंगुल में नहीं फसोगे इसलिए बार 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 हम इस पर जोड़ देते हैं पर इसका जिक्र नहीं करने देते, सिर्फ इसकी जानकाई देते हैं अगर मेरी कोई बात यहां आपको खराब लगी हो तो मैं संग से माफी चाहता हूँ संग मुझे माफ करे, संग मुझे माफ करे, संगंग नमामी, संगंग नमामी, संगंग नमामी